दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube channel पे Travel Story। एक मुसाफिर के तौर पर मुझे हमेशा प्रॉब्लम हमेशा सामने आया है और वो है tourist destination का पूरा इन्फॉर्मेशन का नहीं होना। किसी भी सोर्स में आप जाएँगे तो एक इनकम्प्लीट इंफॉर्मेशन होता है जिसके वजह से आपकी प्लानिंग प्रॉपर नहीं हो पाती है। तो हमारा एक प्रयास है Travel Story कि हम हर एक tourist destination के कुछ माइन्यूट बातें आपके लिए लेके आए, प्रिपरेशंस के लिए लेके आए। तो हम चल पड़े हैं आसाम GUWHATI की ओर माता कामाख्या देवी के मंदिर के दर्शन के लिए। और आसाम पहुँचते ही हमें दिखा वहाँ की कलाकृतियाँ आसाम एयरपोर्ट पर। आसाम एयरपोर्ट पर हम अभी पहुँच चुके हैं और आसाम एयरपोर्ट से अब हम निकलेंगे अपने होटल की तरफ, जहाँ से हम जाकर रेडी होने के बाद मंदिर के दर्शन के लिए निकलेंगे। और अब हमारी सवारी चल पड़ी है मंदिर की तरफ। आप जो सामने पहाड़ी देख रहे हैं उस पहाड़ी के ऊपर है माँ कामाख्या देवी का मंदिर। चल पड़े हैं हम मुख्य द्वार की ओर। बस देखिए आ गया है मुख्य द्वार। यहाँ से 3 किलोमीटर की ऊंचाई पर स्थित है माता जी का मंदिर। शक्तिपीठ उन स्थानों को कहते हैं जहाँ पर माता सती के अंग गिरे थे। कहा जाता है कि माता सती ने भगवान शिव शंकर से विवाह किया। इस विवाह से दक्ष प्रजापति खुश नहीं थे। उन्होंने एक यज्ञ के आयोजन पे शिव जी को आमंत्रित ही नहीं किया। जब यज्ञ के बारे में माता सती को पता चला तो उन्होंने वहां जाने का निश्चय किया। शिव जी ने उन्हें मना किया, किंतु वे नहीं माने और वो यज्ञ में सम्मिलित हो गई। दक्ष प्रजापति अपनी पुत्री सती को देखने के पश्चात क्रोधित हो गए और उन्होंने शिव जी के लिए घोर अपमानजनक शब्दों का इस्तेमाल किया। उन्होंने हर बात पर शिव जी का अपमान किया। इस बात से व्यथित होकर माता सती यज्ञ कुंड पे कूद गई। भगवान शिव जब इस बात से रुष्ट होकर शिव तांडव करते हुए यज्ञ स्थली पर पहुंचे, उन्होंने माता जी का जलता हुआ शरीर उठाया और पुनः शिव तांडव करते हुए संपूर्ण ब्रह्मांड में भ्रमण करने लगे। माता जी का शरीर पूरी तरह से जल रहा था और संपूर्ण ब्रह्मांड, संपूर्ण धरती उसी से कांप रही थी।
जल रही थी। इसको रोकने के लिए विष्णु जी ने माता जी के जलते हुए शरीर के इक्यावन टुकड़े किए अपने सुदर्शन चक्र से। इन्हीं इक्यावन स्थानों को शक्तिपीठ कहा जाता है। कामाख्या माता के मंदिर में माता का योनि गिरा था, इसलिए यह सबसे पवित्र शक्तिपीठों में से एक माना जाता है। अभी हम मंदिर के मुख्य द्वार से करीब 200 सीढ़ियाँ नीचे हैं। मंदिर के मुख्य द्वार से जाने से पहले हम आने वाले रास्तों में स्थित प्रसाद की दुकानें, विभिन्न कलाकृतियाँ आपको दिखाएँगे और जैसे ही मंदिर में हम प्रवेश करेंगे हम आपको बताएँगे कि किन तरह की असुविधाओं की या किस तरह की प्लानिंग आपकी होनी चाहिए माता जी के मंदिर आने के लिए, कितना समय आपको लगेगा, किन किन चीज़ों का आपका ध्यान रखना चाहिए। ये सारी बातें जो एक टूरिस्ट की तरह, जो एक दर्शनार्थी की तरह आपको ध्यान में रखना हो, उन सारी बातों को हम आपके सामने लेकर आए। मंदिर आने से पहले मैंने सोचा था कि आधे घंटे में मेरा मंदिर का दर्शन हो जाएगा, मैं वापस अपने होटल पे जाऊंगा और काम करूंगा, परंतु परंतु सच्चाई कुछ इतर निकली। मुझे कुछ कठिनाइयों का सामना करना पड़ा। आपके सामने जो छोटा मंदिर है ये तारा देवी का मंदिर है। अब हम मुख्य द्वार की तरफ पहुंच रहे हैं और यहाँ से शुरू होता है हमारा मुख्य मुद्दा। हर एक tourist destination पे क्या आपके पास सही इंफॉर्मेशन होता है या आप भटक जाते हैं। मैं जैसे ही मुख्य द्वार से अंदर आता हूँ, मंदिर के सामने, मंदिर ठीक मेरे सामने होता है और मैं समझ नहीं पाता हूँ कि मुझे किधर जाना है। अंततः मैं अपने लेफ्ट हैंड की तरफ आगे बढ़ता हूँ। मुझे फिर भी समझ में नहीं आता है मंदिर का मुख्य द्वार किधर है। मुझे दूर से एक द्वार दिखाई देता है जहाँ पे गार्ड खड़ा होता है। मैं उसके पास जाके इन्फॉर्मेशन लेने की कोशिश करता हूँ, बट आप जानते हैं इन्फॉर्मेशन इतनी आसानी से नहीं मिलती है। वो मुझे सिर्फ एक डायरेक्शन दिखाते हैं। उस डायरेक्शन में बढ़ते हुए मैं मंदिर पे बढ़ बनी हुई अद्भुत कलाकृतियाँ, सोचने वाली बात है। उस समय सिविल इंजीनियरिंग कितने चरम पर था, इतनी महीन कार्य इतने आसानी से वो कर जाते थे जो आज मशीन होने के बावजूद आधुनिक तकनीक होने के बावजूद हमें करने में तकलीफ़ होती है। सालों पहले, सैकड़ों सालों पहले हमारे पूर्वजों ने किया हुआ है। मैं अब फिर से अपने रास्ते में प्रशस्त हूँ। कोशिश कर रहा हूँ कि मुझे वो रास्ता मिल जाए जहाँ से मंदिर के गर्भगृह में प्रवेश करने के लिए। और अनफॉर्चुनेटली अभी तक मेरे प्रयास ओ, मुझे लाइन दिखा, लग रहा है मैं सही डायरेक्शन पे जा रहा हूँ। बट ये क्या, यहाँ जाकर मुझे पता चलता है कि यहाँ से तो गेट लॉक है, कोई डायरेक्शन साइनेजेस नहीं। पूछने पर पता चलता है कि आप दूसरे डायरेक्शन से जाके बाहर से निकल के अंदर आएंगे। यहाँ पे एक गार्ड से पूछने के बाद पता चला कि VIP passes भी हैं। मैंने कोशिश की कि चलो VIP पास लें, बट विंडो वॉज क्लोज्ड। अगर आपने सही प्लानिंग की है तो आप पासेस ले सकते हैं। सुबह 200 पासेस दी जाती हैं और शाम को 3 बजे, ठीक 3 बजे 300 पासेस दी जाती हैं। नीचे अंदर आने के बाद नीचे एक कुंड मुझे दिखाई देता है जिसका पानी गहरा लाल है। हाँ, पानी, जी आपने बिल्कुल सही सुना, पानी गहरा लाल है। इसकी एक वजह है, मैं आपको ज़रूर बताऊंगा, बट मैं आपको दिखाता हूँ कितनी लंबी लाइन है। ये वो स्थान जहाँ से मैंने एंट्री की थी। कुछ समय पहले कोविड के चलते यहाँ से कूपन लेकर अंदर आना होता था। फिर से मैं आपको ये कुंड दिखा रहा हूँ जिसके गहरे लाल पानी के बारे में हम बात करेंगे। मंदिर का गुंबद, स्वर्ण जड़ित गुंबद, बड़ा ही सुहाना लग रहा है। अब हम मुद्दे में वापस लौट आते हैं। किस तरह की प्लानिंग आपको करना चाहिए जब आप कामाख्या माता मंदिर दर्शन के लिए आते हैं। दो तरह से आप दर्शन कर सकते हैं यहाँ पे, VIP passes लेकर। जी हाँ, VIP passes लेकर आप शीघ्र शीघ्र दर्शन कर सकते हैं। बट VIP passes लेने के बाद भी आपको कम से कम, कम से कम डेढ़ घंटे का वक्त लगेगा। यदि आप नॉर्मल लाइन पे आते हैं, यदि आप नॉर्मल लाइन पे आते हैं, मेरी बात ध्यान से सुनिएगा, कम से कम तीन से चार घंटे का समय आप ज़रूर लेके आइए। हो सकता है अगर आप वीकेंड पे आ रहे हैं तो इससे भी ज़्यादा वक्त आपको लगे। तो कम से कम चार घंटे अगर आप सामान्य रूप से दर्शन करना चाहते हैं, VIP passes लेंगे तो एक से डेढ़ घंटे पे आपका दर्शन हो जाए। तकरीबन साढ़े तीन घंटे इंतज़ार करने के बाद अभी मैं मुख्य द्वार, जी हाँ, गर्भगृह के मुख्य द्वार पर पहुंचने वाला हूँ। और आप देख सकते हैं कि मेरे पीछे कितने लोग हैं। खुल चुका है गर्भगृह का मुख्य द्वार। यहाँ पे फोटोग्राफी करना स्ट्रिक्टली प्रोहिबिटेड है, बट कोशिश है मेरी कि मैं आपको माता जी के दर्शन कराऊं और इस मंदिर के विलक्षण बातों से आपको रूबरू कराऊं। कुछ आने वाले पल पे मैं कुछ ऐसा दिखाने वाला हूँ जिससे आपके रोंगटे खड़े हो जाएँगे। तो इस मंदिर के मुख्य भाग का तो मैं आपको चित्र नहीं दिखा पाऊँगा, बट उससे पहले कुछ बस देखिए कुछ। जी हाँ, यहाँ पे प्रतिदिन बलि के रूप में भैंस और बकरे की बलियाँ दी जाती हैं।
इस मंदिर के ठीक आगे माता जी का मुख्य।
मुख्य गर्भगृह है जहाँ अंधेरा है, जहाँ माता जी की योनि गिरी हुई थी, इसलिए उसके आगे का चित्र मैं आपको नहीं दिखा सकता। अब मैं दर्शन करके बाहर आ चुका हूँ और मैंने आपसे कहा था कि किस तरह की तैयारियाँ आपकी करनी चाहिए, तो वो मैंने आपको बता दिया। लगभग तीन से चार घंटे का वक्त आपका लगेगा। यदि आप सामान्य रूप से दर्शन करना चाहते हैं, एक से डेढ़ घंटे का समय लगेगा। यदि आप माता जी के दर्शन करना चाहते हैं VIP पास लेकर, VIP पास मिलने का समय निर्धारित है सुबह और शाम को तीन बजे ये पासेस आपको मिलेंगी। मंदिर के चारों तरफ अद्भुत कलाकृतियाँ हैं, विभिन्न माताओं के चित्र और मूर्तियाँ उकेरी हुई हैं। ये सब के दर्शन हम अब करेंगे। उसके पहले जिस लाल गहरे पानी के बारे में मैंने आपसे बात किया था, अब हम उसके बारे में बात कर लेते हैं। मान्यता है कि यहाँ माता जी की योनि गिरी थी और साल में जून महीने में तीन दिन यह मंदिर बंद होता है और मान्यता है कि ये तीनों दिन माता जी की योनि से रक्त का प्रवाह होता है, जो कि सिंबल है हमारे मासिक धर्म का, जो हमारी माताओं और बहनों के मासिक धर्म होते हैं, ये उसी का एक प्रतीक है। हमारी धर्म जो है, हिंदू धर्म, ये इतना विशाल है, ये इतना वैज्ञानिक है कि हर एक साइंस के आयामों को, विज्ञान के आयामों को इसने संकलित किया हुआ है। हमारे सारे मैथोलॉजिकल स्टोरीज पे, सारी हमारी धार्मिक कहानियों पे आपको जगह-जगह पर ज्ञान और विज्ञान का अथाह भंडार मिलता है। ओह, इसी बीच मुझे एक दोस्त मिला है, देखिए इनकी नज़रें और ये बोले क्या करना है आपको। तो वापस आ जाते हैं हम अपने मुख्य विषय वस्तु पर। हम दर्शन कर रहे हैं माता कामाख्या मंदिर का, बात कर रहे हैं एक कुंड का जिसका पानी गहरा लाल है, जिसकी जिसके बारे में हम और अधिक जानेंगे। तो हम बात कर रहे थे माता जी की योनि से रक्त के रिसाव की, जिस रक्त के रिसाव से ये तीन दिन ब्रह्मपुत्र का पानी भी लाल हो जाता है। जी हाँ, तलहटी पे ब्रह्मपुत्र नदी है जिसका पानी भी तीन दिनों के लिए लाल हो जाता है, इतना रक्त प्रवाह होता है। कुछ लोकल दोस्तों से बात करके पता चला कि एक समय था कि मंदिर की सीढ़ियों पे भी रक्त का प्रवाह हुआ करता था। तो इस तरह से हमने पूरा किया माता जी का माता जी का दर्शन और इस शक्तिपीठ के बारे में हमने बहुत कुछ जाना। तो Travel Story एक प्रयास है हमारा हर एक tourist destination को आपके सामने लेकर आने का और उनसे जुड़े उनसे जुड़े तमाम जानकारियों को आपके सामने लाना, आपकी ट्रैवल की प्लानिंग में आपको मदद करना, इन स्थानों का आपको दर्शन कराना। तो यदि आपको ये यदि ये हमारा प्रयास पसंद आया हो तो हमें लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। आपका अपना Travel Story.